Shahjahan और mumtaz की प्रेम कहानी। मुगल शासक shahjahan वैसे तो बहुत से कारणों की वजह से जाने जाते हैं, परंतु एक खास चीज़ जिसकी वजह से दुनिया भर में उनका नाम है, वह है Taj Mahal. Shahjahan के नाम का मतलब होता है पूरे जहान का राजा, और सच में उन्होंने अपनी असल जिंदगी में Taj Mahal जैसा अजूबा बनाकर पूरे जहां का राजा होने का सबूत दिया। उन्होंने Taj Mahal बनवा तो दिया, पर इतनी खास इमारत तो जरूर किसी खास इंसान के लिए ही बनाई गई होगी। जी हाँ, वो खास इंसान है Shahjahan की बेगम mumtaz. Shahjahan का असली नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम। उन्हें बाद में shahjahan की उपाधि दी गई थी। उनका जन्म साल पंद्रह सौ बानवे में हुआ था। उनके पिता का नाम जहांगीर था। जहांगीर शहजादे खुर्रम से बहुत प्रेम करते थे, क्योंकि वे उनके प्रिय पत्नी नूरजहां के पुत्र थे। वे अकबर के पोते थे और अकबर ने भी उन्हें दुनिया भर की बेशुमार सहूलियतें दी थी। अतः shahjahan सभी को प्रिय थे। चौदह साल के खुर्रम साल 1607 में एक बार ऐसे ही मीना बाजार की गलियों में टहल रहे थे। आपको बता दें कि मुगल शासन के दौरान मीना बाजार विशेष रूप से महिलाओं के लिए आयोजित किया जाता है, जिसमें पुरुष के नाम पर केवल कुछ राजकुमार और सम्राट ही मौजूद रहते थे। हरम की महिलाएं कपड़े, आभूषण, हस्तशिल्प आदि बेचने के लिए अपने स्टॉल लगाती थीं और केवल सम्राट, राजकुमार और कुछ रईसों को ही सामान खरीदने के लिए बाजार में प्रवेश करने की अनुमति दी जाती थी और सामान भी उच्च कीमतों पर बेचे जाते थे और उसकी कमाई को दान में दे दिया जाता था। वहीं पर shahjahan ने एक खूबसूरत लड़की को देखा जो कुछ रेशम की वस्तुएं और यहाँ तक कि कुछ कांच के मोतियों की बिक्री और संयोजन कर रही थी। लड़की इतनी सुंदर थी कि राजकुमार की आंखें उन पर से हटी ही नहीं। वे उनकी सुंदरता में मंत्रमुग्ध हो गए और उन्होंने लड़की को थोड़ा घूरना शुरू किया। कुछ समय बाद उन्हें पता चला कि जिस लड़की को उन्होंने बाजार में देखा था उनका नाम अर्जुमंद बानो बेगम है और वह कोई और नहीं बल्कि उनकी माँ रानी नूरजहां की रिश्तेदार हैं।
बस फिर क्या था, वे तुरंत दौड़ते हुए अपने पिता सम्राट जहांगीर के पास गए और उन्हें सूचित किया कि वे उस सुंदर महिला से शादी करना चाहते हैं जो किले के मीना बाजार में रेशम की वस्तुएं और कांच के मोती बेच रही थी। अब जहांगीर तो पहले से ही अपने बेटे से बहुत प्यार करते थे, तो ऐसे में उन्होंने शादी करने की इजाज़त दे दी। हालांकि दोनों की ही उम्र कम थी, वे बहुत छोटे थे, तो इसलिए उनकी शादी को कुछ साल के लिए टाल दिया गया और दोनों ने ही फिर अपने प्रेम संबंध की अवधि का आनंद लिया। अब समय आ गया था उनकी शादी का। अपने प्यार को इजहार करने के पाँच साल बाद दोनों प्रेमियों की लगभग वर्ष 1612 में शादी हो गई और दोनों अटूट बंधन में बंध गए। Shahjahan के अनुसार उनकी पत्नी उनके लिए बहुत भाग्यशाली साबित हुई, क्योंकि शादी के कुछ साल बाद ही Shahjahan को मुगल साम्राज्य का सिंहासन नसीब हो गया, वो भी अपने चार अन्य भाइयों पर विजय प्राप्त करके। वर्ष 1628 में Shahjahan को सिंहासन हासिल हुआ। वे अपनी पत्नी से इतनी मोहब्बत करते थे कि उन्होंने अपनी पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम को एक बहुत ही सुंदर शीर्षक mumtaz महल से सम्मानित किया, जिसका अर्थ होता है गहनों का महल। सम्राट की और भी कई बीवियां थीं, परंतु उनका mumtaz के लिए विशेष बंधन और प्रेम था। वह इसलिए कि वे बहुत सुंदर और बुद्धिमान थी। mumtaz महल राजा के दरबार से संबंधित सभी प्रकार के निर्णय देती थी। रानी की सहमति के बिना कोई भी कार्य शुरू नहीं किया जाता था। सम्राट का अपनी पत्नी के प्रति प्यार हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रहा था। दोनों का प्यार इतना था कि वे एक पल के लिए भी एक दूसरे को नहीं छोड़ते थे। यदि किंवदंतियों की माने तो सैन्य शिविरों से लेकर विदेशी यात्राओं तक mumtaz महल अपने प्रिय पति के साथ प्रत्येक स्थान पर साथ रहती थीं, ताकि वे एक दूसरे का ख्याल रख सकें। उनके द्वारा पैदा किए हुए तेरह बच्चे उनके प्यार का ही प्रतीक हैं, लेकिन उस प्रेमी जोड़े को यह अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं था कि उनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा तूफान भी आने वाला है।
दोनों प्रेमियों की जिंदगी में अंधकार का दौर तब आया जब Mumtaz महल अपने चौदहवें बच्चे को जन्म देने वाली थी। उस वक्त वे गंभीर रूप से बीमार पड़ गईं और खराब स्वास्थ्य का दबाव नहीं उठा सकी। सम्राट की चहेती और प्यारी बेगम उन्हें छोड़कर हमेशा के लिए चली गईं। इस हादसे से सम्राट बहुत हताश हुए और निराशा में डूब गए। वे इतने उदास हो गए कि उनकी जिंदगी जीते जी नरक बन गई। वे इतना टूट गए कि उन्होंने अपने राज्य में दो साल के शोक काल की घोषणा कर दी। कुछ समय बाद खुद को संभाल लेने पर उन्हें अपनी पत्नी से किया हुआ वादा याद आया कि उनकी मृत्यु के बाद वे उनकी कब्र का स्थान इतना बड़ा और सुंदर बनाएंगे कि दुनिया देखती रह जाएगी और दंग रह जाएगी। यही वो पल था जब Shahjahan के मन में Taaj Mahal बनाने का ख्याल आया। उस सपने के महल को बनाने में 22 साल लगे और बाईस हजार कारीगरों की मेहनत लगी, तब जाकर यह प्यार की निशानी तैयार हो सकी, जिसके आज दुनिया भर में चर्चे होते हैं। इस प्रेम के प्रतीक को इतने सुंदर तरीके से बनाया गया कि यह आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि कोई किसी से इतनी मोहब्बत कैसे कर सकता है कि उसकी याद में एक विशाल मकबरा बनवा दे, जो आज प्यार का सबसे पवित्र और शुद्ध उदाहरण बन गया है। वर्ष 1666 में Shahjahan की मृत्यु हुई और उनकी कब्र को भी ठीक Mumtaz के बगल में बनवा दिया गया। उनका प्यार इतना वास्तविक था कि उनकी प्रेमिका के लिए सबसे सुंदर और शानदार इमारत बनाने का वादा सच हो गया। यह इमारत आज हमारे लिए और हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए मजबूती से दुनिया के सात अजूबों में से एक के रूप में बुलंदी से खड़ा है। यह दुनिया भर के पुरुषों और महिलाओं के लिए खुला है, जो प्रेम के प्रतीक के रूप में जानी जाने वाली इस सफ़ेद इमारत में प्यार को खोजते हुए आते हैं। बादशाह Shahjahan और उसकी प्रेमिका ने दुनिया के लोगों को विश्वास दिलाया कि प्यार एक पवित्र भावना है और यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो प्रत्येक आदमी Shahjahan है और हर महिला Mumtaz महल है। राजा की जिंदगी में 17 जून 1631 एक शापित दिन था। इसी दिन उनकी प्रेमिका उन्हें छोड़ हमेशा के लिए चली गई थी। उनके मरने के वक्त Shahjahan उनके पास ही थे। उन्हें बाहों में भरकर वे रो रहे थे और अपने अल्लाह से प्रार्थना कर रहे थे, क्योंकि वे जानते थे कि उनकी पत्नी पतन के कगार पर खड़ी है।
यही थी आज की प्रेम कहानी। अब मिलते हैं अगली कहानी और अगली जोड़ी के बहुत सारे प्यार के साथ। तब तक आप भी हमारी इस वीडियो को खूब सारा प्यार दें। धन्यवाद।